हालो खुटाला, आज हम लोग कार्वन एंड इट्स कमपाउंड चैप्टर का लेक्चर वन देखेंगे, इसमें हम कार्वन की यूनिकनेस के बारे में समझेंगे, जैसा कि आप जानते हैं कार्वन का जो प्लेस है हमारे पिरेडिक टेबिल में क्या है, अजय है छैखे, आजिया है, टैखे, इसमें कार्वन की यह होते हैं दो शेल होते हैं आटीए अजय है के लोग कार्बन के पारे में समझते हैं कार्बन बिटा कार्बन क्या है आपको पता है कार्बन जिसका थामिक नमबर 6 है कामिक इतना है और इसमें दो शेल होते हैं कितने शेल होते हैं इनाने क्या यह फिर्फेश अर यहां पंड़िया यह खिल्ट शे निसलिट हसे नियुकश सब्सक्सञा इस विए फोर एलेक्रान्स होते हैं यह देखिए थीक है तो ग्या हो गया यह कोंगिए जिसके क्वांगे नि मृट तो गॉमा फो अधी क्या होगा मतार यह टेट्रावलेंट हो मिया यह क्या हो गया टेट्रावलेंट इसकी उनीतनिस के विलता है ये टेटरावालेंट है केतीनेशन चोग करता है और ये कोवैलेंट बनाता है सासी, का साथ बौन बनाता है? बनाता है. और को ये, बनाता है। और एक आपको fundamental चीज बिटा बता दें कि carbon की जो origin हुई है, carbon word की origin हुई है, carbon Latin भाशा का word है, Latin language का word है, जिसकी origin हुई है coal से, carbon का मत्दब होता है coal, coal मिन्स कोईला, अब आप देखिए कि carbon की जो allotropes होते हैं, carbon की जो लोगन होते हैं, वो कौन कोन से हैं, carbon की योडोडोप्स हैं, diamond, graphite, flurring, mr. flurring, अब क्या है, देखिए coal नहां मिलता है, coal आपको माइस में जिलता है, उसी माइस में ही आपको diamond ही मिलता है, कोईले की खान में माइस में ही आपको diamond मिलता है, क्यों क्योंकि डाइमंड का एलोटोप्स है अब एलोटोप्स की बारे में उन्हों समझते हैं है एलो है लोटोप्स कि ऑफ कारबन ठीक है तो वीडियो को में पूरा देखेगा बहुत अच्छे समझ में आने वाला है आपको और चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया उसको आप सब्सक्राइब कर ले जिसमें कि आपको हाई स्कूल की सारी वीडियो फिजिक्स केमेस्ट्री मैस इंग्लिश इवें की हिंदी की वीडियो कोशिश करेंगे वो भी आपको आपको ऑन-लाइन प्रोवाइब की जाए तो अब देखिए एलोटोप्स आफ कारबन आप एलोटोप्स आफ कारबन में देखिए दाइम्न में का द्रेंड में अर्य एलोट यह नुद का आफ गया गया कोई लोनकर आफ इस शक्रटर्टर ने शलीकी श्योरिक्याए तेजिदी मचमेस स्ट चर्टर पैए और के structure में जो आप red red देख रहा हैं इसलिए इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये carbon carbon से ही जुड़कर carbon carbon से ही जुड़कर एक structure बनाते हैं इसलिए carbon का क्या है ऐलोटोप है और इसमें कोई और element नहीं होता है ठीक है तो ये क्या है carbon के एलोटोप कौन कोई से हैं diamond graphite और बड मिस्टर फ्लरीन तो फ्लरीन तो ये तीनों जो एलोटोप से हैं सब सिर्फ carbon carbon की ही chain मनाते हैं carbon carbon की बॉल मनाते हैं कैसे बनाते हैं ये आपको देखना है ठीक है अब आप देखी carbon हो गया ठीक है अब कारण ये जो आपका ये पॉइंट है ये देखी ये भी क्या है carbon है कारण ऑप अब प्रिमेट्स में बनाता चला लता है आगे देख़िए यह हमाँ से यहां चाहरा यह से कार्भで हमकिते हैं in the diamond structure in the diamond structure one carbon one carbon joined four another carbon ठीक है elontos में क्या ह migrants चार carbon आपस में क्या होते हैं जुड़े होते हैं ठीक, अब आपको यह समझ more आया है अब देखी इता अब आजाए इस पर आते हैं अब हुम रोग आते ग्रेफाइट यह भी क्या है यह कार्बन का ही क्या है यह क्या है यह क्या है किसका कार्बन का अब इसमें ग्रेफाइट में इक है एक हैजड़न हैं इसमें इस तक क्या होता है जितना की यह आप देख रहे ना आखिए कि से और यह करना यह से जोड़िया यह कारवान участи जोड़िया यह से जोड़िया यह पार्वा ने जितने सब कारवाव्ण यह कार्बण नहीं आंप यह आपे पॉंक्ट पर के कोलदें थो क्या होAT थाओ है इस की भूला जाता है आप नेक्स बिता इसाइए By next, आपका है fluorine ठीक्षा है? Fortgary को समझे के? suppression क्या है? दिखे इबटा यह fluorine का structure है इकन अप्य क्या है? आप फुरारीन का structure में देखे जितने यह point है, चारवन है तो फ्लारीन क्या होawkा? यह देखे football के तरह आपको दिख रहा होगा तो इसको क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं बकी बॉल क्या बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं और यह क्या होता है कार्बन का ही स्ट्रक्चर होता है इसमें कितने सिक्स्टी कार्बन सिक्स्टी कार्बन्स क्या होते हैं आपस में एक दूसरे से जुड़कर एक बाउल की तरह एक स्ट्रक्चर बनाते हैं तो इसको क्या बोलते हैं बग मिस्टर फुलरी ठीक है क्या बोलते हैं तो आए हो इतनी जिसाप के समझ में ही होगी अब आगे बढ़ते हैं आगे अगर देखिया कार्वन के बेटा याद रखिए कार्वन के अलतौस है और भुड़ी चैलिख कार्वन वीडियो अवह अब आपको क्या समझना आ है और आपको यह समझना है कि कार्वा यागिर क्या ह frente क्या होता है कारवान सिंगल डबल और जी ये सब सबसेड़ों समझेंगे पर לחण जैसे आप देखें कारबन है ठीक है क्या होता है वेक्ण होता है क्या होता है Tetravalent होता है इसने चार फोर्ड इलेक्ट्रोंस होते हैं अब इसको आपना पूरा करने करने के लिए निद्स चाहिए इसके पास double bond में आ जाये सब को accept कर लेता है कैसे करता है तो सबसे से पर हम लोग क्या करेंगे सिंगल डबल बॉन ट्रिपल बॉन इसको देख लेंगे कि यह देखें बाटा सिंगल बॉन डबल बॉन और ड्रिपल बॉन पर स्ट्रक्च्छर ने अब इसमें देखें एच एच हाइड्रोजन यानि की है का लघा है सिंगल बॉन से जुड़ा है कैसे जुड़ा सिंगल बॉन से देखिए हाइड्रोजन के पास क्या है एक एक विजाँ हैं आपको पता है हाइसके पास है तो कि यह क्या करेंगा यह से यह से तो इसे तो यह एक यहां पर यहां पर यहां फिसे सिंगल बना लिया तो तो किया बने है यह यानि की हाइड्रोजन गया हाइड्रोजन कि एक चीज़ बिटा आपको पता है वेकिन एक पर सुन लीजिए कोई भी गैस कोई भी एलिमेंट जैसे की हाइड्रो नॉन मेटल कोई भी गैस सिंगल एलिमेंट्स में एक्सिस नहीं करता यानि कि कि जैसे हैं हैं सिंगल एक्सिस नहीं करेगा नाइट गजर इस नहीं करेगा आप शीजर डिखा रहे हैं कि हैं कि हाइड्रो जन मी क्या होता है है अपने देखा है इस इसको और चाहिए तो इसको और चाहिए अपना तो क्या होगा और यह देखिए इसने से दो ईलेक्राउन वाले इसको नियुक्त ऑप सीरिषिक एक आकसिजन और लेए और दिआ तो आप्सेजन नहीं पूरती है प्ने देखा लिए अब नहीं पर दो ऐसे हो प्रॉरर्ण नहीं है और इसने क्या क्या डबूट बनाया और क्या बंगिया ओटू ठीक है समझ में आइ बता तो यी क्या बन गिया ऑक्सीजन गैस बन गी जा सिंग अब आगे आजे ट्रिपल पाइंड पर देखिए ट्रिपल पॉंड पी धिए त्री एलेक्ट्रॉंस की शेरिंग होगी अब हम आजाते है नाइट्रोजन है नाइट्रोजन नाइट्रोजन इस कितना सेवेन एक विडिकेशन उसकी कितनी है कि अ्विड सैनों और फाइव यानि एक इसके इङकी आउटर्मस्ट जो मुक्त जो होगा है तो शेलरों से देखिए यह होगे वन शेल एंड सेकेटन इसमें दो होगे उना और इसमें कितने होगे फाइफ होगे इसमें कितना चळिए इसको थे येट लॉव्स और चाहिए तो अब देखिए नाइट्रोजन वां तू थी एक नाइट्रोजन यहां पर ओढ़ा जा रहा है कि यहां पित्व नाइडोजन 1 2 3 एक नाइडो से यहां पर लेत हैं यहां इनकी फाइट्रॉम्सा ना बिल्ञाइब यह इसको थीन चाहिए इस ने इस से तीन फैशन से कराईटो आध्यां च unfolding तकदिक स таких को ऐसे एस दिखाएंगे त्विकरा पही अचेए इतना समझेज़ घए इसको नाइट्रोजन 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 इतनी चीज पीटा समझ में आई आगे ना समझ में आप चलिए यहां प्राइब आजाते हैं देखिए बेटा आपको सिंगल बॉंड डबल बॉंड ट्रिपल बॉंड समझ में आ गया होगा सिंगल बॉंड डबल बॉंड ट्रिपल बॉंड में क्या होता बेटा कि सिंगल बॉंड में वन एलेक्राउं की शेरिंग होती है डबल बॉर्ण में टू लेक्राउंस की शेरिंग होती है तो अब क्या है आपको जैसे की बिटा पता है यह कार्बान है कार्बान टेट्रावैलेंट होता है तो अब हम देखेंगे सबसे पहले कार्बान के साथ सिंगल बॉंड सिंगल बॉंड तो इसमें हम वो एलिमेंट लेएंगे जिनको एक इलेक्राउन चाही होता है ठीक है शेरिंग के दिए एक कमी होती है वो कौन है हाईडोजन, क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन और आईवीन यह सब क्या है इनका वैलेसं में क्या है एक एक एलेक्रॉन इनको चाहिए होता है तो हम क्या करेंगे क्या एक है तो हाइड़ोजन हम चार लेए जाए कैसे, देखिए, एक हाइडोजन यह हो गया, एक लेक्टाउन हाइडोजन के पास इसको एक चैलिया इस से यह को चैलिया इसने एप्ति बने हीरा credible कारपwort को कितने चाहिए बेटा चार चाहिए उतकर निदेकर सबसे शेहिंध कर दोए सबसे एक एक इलेक्टराउन देके ले दिया इस भी जे बेर हैं ने concept premature देके हैं सबसे उसमें क्या किया एक एक लेक्टॉंस ने सबसे ले लिया तो क्या बनाया बटा देखिए यह यहां से जोड़ दीजिए इसको यहां से तो यहां से अब देखिए इसका स्केच्छा रहते बनेगा यह यह ओगया है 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 एक कार्वन के साथ चार जुड़े हैं तो यह क्या हो गया है यानी की हो गया मिधेन क्या हो गया है को aren't you the movement category अभिया गया आत्या समज्आ है कितना समय्सेंज में आया खहिक in rüका कि एक है में सी इसी में पिटासेंव करना में एगर देंदें हैं एक सिंकल गौन हो लेते हैं जै की अधर्डबुद है अभी सेज़ा पॉरणी समझ जाएं लोग कि ये लिगे लिगे हैं लोग कि हम हम को लिए पता है क्लोरीं का जया है क्लोरीं क्लोरीं का चील सेविंटीव होता है इसमें क्या होता है तो फर्स्ट और्पिट में एक सेट और और यह पुरा हो गया यह एक की जरूरत है एक की जरूरत है तो तो क्या करेगा क्लोरी क्लोरीन देखिए क्या है 1 2 3 4 5 6 7 क्लोरी 1 2 3 4 5 6 7 क्लोरी 1 2 3 4 5 6 7 क्लोरी 1 2 3 4 5 6 7 क्लोरीन यहां से ले लेगा आँज़ा, एक बना लेगा, क्लोरी, यहां से लेगे बना लेगा अपना अपनी सबगह और आपक्त आपके आप देखिए पडकर लिए यह से यह यह एक x झुम्ड दो ना तो c-l, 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 c-l. अब इसको लिखें कि पैसे c-cl-4 यानि क्या होगया carbon tetra chloride क्या होगया carbon tetra chloride या इसको क्या बोलेंगे इसको बोलेंगे टेट्रा क्लोरो मेथेन विए तेट्रा क्लोरो मेथेन भी इसी तरीके से इसकी बेलेंसी बन होगी वह एक एक गेलेक्ट्रॉम याणी चार इससे कारबन से जुल जाएंगे इसको पॉष्ट करके समझ सकते हैं पीछे से भी देख सकते हैं अब यह होगी आपका सिंगल पॉंट समझ में आ लिए होगा अच्छे से आगे देखते हैं अब क्या देखेंगे आप डबल ऑन देखेंगे कि देखें डब फॉंट कैसी होगा कि देखेंगे देखेंगे था कि अब बोट्र अब लॉझाला देखेंगे यानि हम डिखेंगे तो सबसे परबन लिख दिया और डबल बन बना एक दो दोलक्रांस आगे पीछे से लगा है अब हमको वह तो इलेक्राण चाहिए जिसको या इक रही तो यानि यह दो रहाँ शेयरिगा वह क्या है अचिछने सिंखर है और एक यह गांपे लेते हैं 1,2,3,4,5,6 इसको अपना टेट पूरा करना है? इसने एसे ले लिया अब दोनों के शेरिम होनी ना cham स्ट क्या करा Carbon ने इन दोरों से 2ll खर सबक्राइब 2 De시간 Double Bond ना लिया C Carbon Double Bond Oxygen Carbon Double Bond Oxygen ठीकिन इसको लिखें है कैसे? कार्बन एक है ऑक्सीजन दो है तो आपको क्या हो यार कार्बन डाई ऑक्साइड पैस हो गई है ठीक है अरे के बाद समझ में है डबल बॉंड समझ में आया अब देखिए कि देखिए इसको कि पॉश्च करते देखिए अब देखिए आप डबल बॉंड हो गया अब ट्रिपल बॉंड आजएए डबल बॉंड की बाद अब आजए इसको अगे रखने पढ़ेंगे पर एक लेक्ट्रॉंड यहां पर रखना पढ़ेगा तो तीने मिद्रॉंस की एक तरफ संफिधाधत की ऑलक शीरिंग उगी जैसे हम ले देते कि रिए प्लेवेंगे में है नाइस नियुक्तर में इस नहीं अपना डार में और इसने में पूरा तास्ति यह यहां से यह तीने दी आज निप्रमूरा तर्या तो क्या बना है है एक है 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 कि अगर कि अगर हटा देंगे तो यहां पीटबनेगा सी अगर माइनस यांग क्या बन जाए यह न अगर एक एलेक्ट्रॉन की इसमें कमी है तिक या बनेगा अनायन बनेगा ठीक है देखी इसको कि इतना समझ में आ गया अब आगे पर दें सिंगल बॉन्ड डबॉन्ड रिपल बॉन्ड आपको आई हो सबज़ न्यां ग्याँ भगाँ टीक है इधिक है अब पढ़ते हैं एक चीज़ देखते हैं कि हाइड्रो कारगन होंको पढ़ना है क्या पढ़ना है थे और यह तो हमको तो hydrogen और carbon मिला के पढ़ना है hydrocarbon पढ़ना है आप देखिए तो आप CH के साथ 4H इंक्लिवड होंगे तो इस क्या बन जाएगा मेथे इंडेस बन जाएगी ठीक है अब यहां पर देखिए hydrocarbon hydrocarbon मेटा single bond double bond ripple bond आपने समझझे अब hydrocarbon समझझे कैसे होते है hydrocarbon दो तरह के होते हैं एक saturated hydrocarbon होते हैं और एक बिटा unsaturated hydrocarbon होते है saturated hydrocarbon saturated hydrocarbon means single bond saturated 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 hydrocarbon CH लिक देंगे hydrocarbon और unsaturated ठीक है ना unsaturated hydrocarbon saturated hydrocarbon और unsaturated hydrocarbon saturated hydrocarbon में मिटा क्या होता है single bond क्या होता है single bond होता है इसका फार्बूला भी होता है मिटा इसका फार्बूला होता है cn h2n plus 2 ठीक है तो एक होता है triple bond जिसका फार्बूला क्या होता है cn h2n minus 2 क्या होता है इसका फार्बूला पिटा होता है cn h2n minus 2 यह आप कर लिए इसको समाह लीजिए ठीक है यह अगर याप इसको याद कर लें ठीक है है क्या होन्या है saturated hydrocarbon और unsaturated hydrocarbon saturated hydrocarbon single bond होता है और उसका फार्बूला क्या होता है cn h2n plus 2 unsaturated hydrocarbon यानि उसमें क्या होता है किटा double bond और triple bond दोनों होता है उसका फार्वुला क्या होता है C N double bond क्या होता है C N H 2 N और double bond क्या होता है C N H 2 N minus 2 जो की निखा हुआ इसको आप देख सकते हैं ठीक है? सैंच इरेक्टेट सिंगल बहुत है अब देखे आगे बहुते हैं अब आगे बढ़ते हैं आगे आप पढ़ेंगे हम लोग कहा पहुचेंगे देखिए आप को यह चीज या अब कराते हैं जैसे कि हमने लिखा था C H 4 अब यह क्या है यह तो सिंगल बॉंड है तो इसको हम क्या बहुते हैं इसको क्या बॉला था मीथेन क्या बॉला था अब मीथेन कहां से आया थिक है समझ रहा है आप देखिए यह समझे आप देखिए नंबर अफ कारवान थिक है अगर एक कारवान होगा वन कारवान होगा तो इसको बोलेंगे मैथ क्या बोलेंगे बिटा मैथ ठीक है क्धिकर करवन हुए ऊसको बोलेंगे य्क तीम कारवन होंगे उसको बोलेंगे इस будет spiritually और पांछ याम होंगे तो ऊसको बोलेंगे 52 जरों दो आट होते हैं है आण3mers 본 से साथ होते हैं नो होते हैं नौन होते हैं यह पर至ंए नुजोन शुकर अब धिल्टाल अब अपने क्या बदा de बीटा, saturated, यह भी सिंगल bond होगा, सिंगल, double और triple, और triple, यह तुम पूरा वीडियो आप देख रहे हैं, अब देखिए बेटा, single bond है, तो उसमें लगेगा in, क्या होगा, in, double bond है, in, यह कहा है बेटा, यह suffix है, ठीक है, जो word के आखरी में लगेगा, कैसे लगे यह देखिए गा, in, in और in अब बेटा देखिए, जैसे यहाँ पे लिखाया है, CH4, ठीक है, यह क्या हो गया, मेथेन हो गया, मेथ, प्लस, एन, ठीक है, एक यूपी, single, ठीक, अगर हम यहाँ पे लिख देए, हमें, C2, H4, ठीक है, C2, H4 लिखने है, अच्छा, इसको देखने पड़े, ठीक है, मेथेन हो गया, ऐसे हो गया, single bond है, C, H, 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 single bond से मेथेन हो गया, ठीक है, अगर हम यह कहें, कि अब इसमें फार्मूला कोंसा अप्लाई होगा, फार्मूला अप्लाई होगा, C, N, C, N, H, 2, N, प्लस 2, ठीक है, यह याद रखिएगा, यह single bond को फार्मूला हो, ठीक है, यह single bond को फार्मूला इसे याद रखिएगा, ठीक है, आप देखिए, carbon बढ़ाते चलिए, अगर आपका carbon, 2 carbon लेजिए, N equal to 2 ले लेजिए, N equal to, अगर हम 2 ले ले लेंगे, तो क्या होगा, C2, H, 2 in 2, 2, प्लस 2, यादि की 2, H6, ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे, एथेन बोलेंगे, क्या बोलेंगे, C2, H6 क्या बोलेंगे, एथेन, ठीक है, एथेन, अगर हम carbon यहां पे ले ले 5, carbon कितना ले ले है, 5 carbon ले ले, सेथिए थे तो अग्हों इस तो हो जाएगा तो हैं ना थो इंदीटो 5 फाइफ प्लस 2 क्या हो गाएं एच्ट ट्वाइफ तो क्या हो जाएगा था प्रक्राइब पेंटें आपने कि पाड़ा रही है इसके दोढ़ना है तो क्या होग आइए न पतें हो गया इसी तडिक्यों जितने भी कार्बन लेंगे एक कार्बन मेथ दो कार्बन एक एक कार्बन प्रोग चार पर ड्यूड और पांच आप इसा में अगया आप दे आप है को कि अ मदिजिए डबू बॉर्ण में आते हैं अगर कारबन कि इसना है अब कार्बन मुपहसे दो है अब क्या फार्बन भाल जागा टू है मुथे अने हैं कि कार्बन लुगा है तो तक इतना हो में इंट यूदि फार्बन को मीना और हाइडोजन की इतने हैं चार है वाण टू त्री फोर यह है अब आप बेटा देखिए कि एक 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 इधर से आगया इधर से आगया इधर से आगया दो एक निज़रूरा थे तो यह क्या होगा यह डबल बना लेगा तो यह इसका स्ट्रक्चर होगा का यह स्ट्रक्चर होगा यह क्या है यह अन्सैचुरेटेट हाइड्रो कार्बन है क्या है डबल बॉंड है यह देखिए डबल बनाने का ठीक है इतना समझ में है क्या है C2H4 और इसका अगर नाम पूछा जाएगा तो इसका नाम आप क्या बताएंगे प्लस इन एथीन हो जाएगा आधीन होजाएगा आप इसी तरीपे से अगर तीन कार्बन ले लिए ठीक है एक कार्बन और ले लिए अगर हम क्या करेंगे C3 तो क्या हो जाए एच 2 × 2 3 यानि क्या हो जाएगा C3H6 C3H6 ते ही क्या होना प्रो नाम प्लस इन प्रोपीश क्या होगा एग जाएगा थीक है अब देखी है प्रोपीश हो गया है इस्सी तच्छर कैसे बनेगा यह भी देखिए है यह यह नो मं पर शो करिक Holy सम्में देखा आप यहां पें होगेगा इसमें इतने हो गए हैं, one, two, three, four, ठीक है, यहां से खटेगा, ठीक है, इसको यहां से खटेगा, ठीक है, इसको यहां से खटेगा यह, और यह, इसको यहां बिलाएगे, इसको यहां बिलाएगे, एक हट बिलाएगा, देखे, one, two, three, एक हट बिलाजन, यहां आएगा, अब जोड़ी कुधा, दीक है, ठीक है, देखे, इसमें क्या होगा, एक double bond होगा, जैने यहां देखे, एक double bond होगा, बागी बैलन सी देखे, सबकी, single, single, और इसको जोड़ेंग इसकी विचाहर होगी ठीक है यह देखें ऐसा स्टेक्टर में एका C3H6 का अब आई यह पिता समझ नहीं समझ में डबल पॉंड होगा है ना सिंगल डबल पॉंड ट्रिपल गॉंड भाउंड भी समझ दीजी ठीक है ट्रिपल बॉंड देखें विटा ट्रिपल बॉंड नहीं कहा है यह ट्रिपल बॉंड हो गया है अब ट्रिपल बॉंड कैसे लिखेंगे ट्रिपल बॉंड का पार्मॉला क्या है Cn Cn सब्सक्राइब क्या हो गया है अब इसका स्ट्रिक्चर पर ले देखिए आप ट्रिपल बॉंड कैसे आया देखिए पार्मॉला है ना दो आपकी क्या हो गया है कार्बन हो गया है और हाइड्रोजन भी कितने हैं दो की है तो यह आप यहां में बखाएंगे तो हाइड्रोजन कितने हैं दो है